नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चर्चा करने वाला हूं। दोस्तों आज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि सीधे धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता या अनंत लंबाई की चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है। दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें, बहुत ही मजा आएगा दोस्तों, क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टेड चीजें हैं। अब इसमें एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, मैं केवल गणितीय व्याख्या कराऊंगा, जो भी हिंदी लिखना रहेगा दोस्तों कृपया आप क्या है अपने बुक से लिख सकते हैं या मैं बोलूंगा उसे भी आप लिख सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको यहीं से स्टार्ट करना है कि माना एक्स वाई, माना एक्स वाई अनंत लंबाई की एक चालक तार है। माना एक्स वाई दोस्तों ये दिख रहा है, माना एक्स वाई अनंत लंबाई की एक चालक तार है, ठीक है। इसके किसी बिंदु ओ से या मध्य बिंदु ओ से डी दूरी पर, कितने दूरी पर दोस्तों, डी दूरी पर एक बिंदु पी है, एक बिंदु पी है जहां पर चुंबकीय क्षेत्र की गणना करनी है, ठीक है, इतना लिख लिए, ठीक है। माना अनंत लंबाई की एक चालक तार एक्स वाई है जिसपे आई धारा प्रवाहित हो रही है। कौन सी धारा? आई धारा प्रवाहित हो रही है। इसके मध्य बिंदु ओ से डी दूरी पर एक बिंदु पर है, बिंदु पी है, जहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। इतना हो गया दोस्तों। अब समझना है कि ओ से एक्स दूरी पर एक अल्पांश ए बी है। ओ से एक्स दूरी पर, कितनी दूरी पर दोस्तों, एक्स दूरी पर एक अल्पांश ए बी है जिसकी लंबाई डी एल है, ठीक है दोस्तों। अल्पांश से बिंदु पी की दूरी आर है, कितनी दूरी है, आर है। अब दोस्तों मैं यदि इसको कह दूं थीटा है तो आपको पता होना चाहिए एक सरल रेखा है, टोटल होता है 180, 180 मतलब पाई। तो दोस्तों यहाँ से यदि मैं लंब डाल दूं और यहाँ पर सी कर दूं तो यहाँ पर जो कोण बनेगा दोस्तों क्या बनेगा, पाई माइनस थीटा बनेगा, क्योंकि टोटल 180 और थीटा घटा देंगे तो पाई माइनस थीटा। इतना चीजें क्लियर हुआ। अब मैं एक त्रिभुज कहूं आपके पास बना, तो ये त्रिभुज आपके पास बना कि नहीं बना, देखिए ऐसा बना कि नहीं बना। अब इसमें आप बताइए ये ए है और ये बी है और ये सी है और यहाँ पर एक कोण दिया है, तो इस सामने वाली भुजा लंब कहलाएगी, सबसे बड़ी भुजा क्या कहलाएगी, कर्ण कहलाएगी, और ये क्या कहलाएगी, आधार कहलाएगी। ये चीजें सब आवश्यकता पड़ेगी दोस्तों, इसलिए समझा रहा हूँ, क्लियर समझते चलिएगा क्योंकि आवश्यकता सारी चीजों की होगी आपको आगे चलकर, ठीक है ना। तो ये चीजें हो गई। अब मैं कह दूं दोस्तों इसका कोण अल्फा है और इसका कोण कितना, डी अल्फा है। कितना कोण है, डी अल्फा। तो एक त्रिभुज ऐसा भी आपके पास बन रहा है, ऐसा ऐसा कौन सा त्रिभुज, ए सी पी बन रहा है और यहाँ पर कितना है, डी अल्फा है और इसकी दूरी है आर। तो इन सभी चीजों की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है ना, तो समझिएगा, ठीक है। इतना चीजें आपको क्लियर हो गया। अब दोस्तों आपको पता होगा, ये तो मैं बेसिक चीजें बताया और जो लिखा है दोस्तों उसको आप लिख लिए होंगे आशा करता हूं। अब दोस्तों ये डायग्राम के माध्यम से समझेंगे। अब आगे आपको लिखना है कि अल्पांश ए बी, एक अल्पांश है ना, अल्पांश ए बी के कारण बिंदु पी पर, हिंदी से लिखना मैं बोलते चल रहा हूं, अल्पांश ए बी के कारण बिंदु पी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, फिर आगे लिखना डी बी बराबर बायोसेवर्ट के नियम से mu zero upon four pi I D L sine theta, I D L sine theta बटे आर स्क्वायर, जहां दोस्तों आर क्या है, अल्पांश की दूरी है, डी एल क्या है, अल्पांश की लंबाई है, थीटा कितना कोण बना रहा है, ठीक है, आई क्या है, प्रवाहित धारा है, mu zero upon four pi K का मान है। अब दोस्तों ये मैंने बताया है किसमें, बायोसेवर्ट के नियम में, तो ये चीजें आपको पता होना चाहिए। इतना समझ में आया, इतना क्लियर हो जाना चाहिए। अब मैं कह दूं आपके पास, समझिएगा, त्रिभुज कौन सा दोस्तों, यहां पर मैंने बनाया था ना त्रिभुज ए बी सी में, समकोण त्रिभुज किसमें दोस्तों, ए बी सी या ए सी बी में, साइन पाई माइनस थीटा, क्योंकि यहां पर एक कोण पता है ना, यहां पर बताया मैंने कितना कोण, यहां पर पाई माइनस थीटा, तो साइन पाई माइनस थीटा लंब, लंब में कितना है ए सी बटे कर्ण, कर्ण कितना है ए बी। किसी को दिक्कत, यहां तक दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब दोस्तों आपको पता होगा, चतुर्थांश पढ़े होंगे इलेवेंथ क्लास में या ट्वेल्थ क्लास में, साइन 180 माइनस थीटा साइन थीटा होता है, क्या होता है साइन थीटा। ए सी रहने दें और ए बी का मान कितना है डी एल है, पक्षांतर कर दें तो डी एल साइन थीटा बराबर ए सी, और इसको दे दें समीकरण एक और इसको दे दें समीकरण दो। ये चीजें क्लियर हुआ दोस्तों समीकरण दो से। आगे चलकर बहुत सारी चीजों की आवश्यकता पड़ेगी दोस्तों, आपको समझते चलना है, ठीक है ना। ये समीकरण दो हो गया आपके पास, समीकरण दो हो गया, क्या आ गया समीकरण दो, ठीक है, इतना चीजें क्लियर हुआ। अब आगे लिखना है क्या, समझना कोशिश करता हूं दोस्तों कि आपको कम पेज में ही बता दूं ताकि चित्र पास में रहता तो समझाने में दिक्कत नहीं होती। अब मैं आपसे कह दूं कि एक त्रिभुज मैंने क्या बताया था, यहां पर बन रहा है चित्र में देखिए ए सी पी, मतलब ए सी पी चित्र किसमें दोस्तों, समकोण बन नहीं रहा है, समकोण त्रिभुज, सॉरी पी ए सी दोस्तों, या इसको ऐसा लिख सकते हैं त्रिभुज पी सी ए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, P C A P A C में दोस्तों आपको पता होना चाहिए यहां पर कितना कोण बना है, तो डी अल्फा, कितना कोण बना है डी अल्फा, तो साइन डी अल्फा करते हैं, साइन डी अल्फा। अब इसमें लंब कितना था दोस्तों, तो लंब है ए सी, कोण के सामने वाले भाग को ए सी कहते हैं, और आधार क्या है दोस्तों, आधार समझना है, आधार क्या है एपी, क्या है एपी। किसी को दिक्कत, किसी को दिक्कत इतना नहीं होना चाहिए। अब यदि साइन डी अल्फा रहने दूं और एसी रहने दूं, एपी का मान कितना रख दूं आर, तो ये आर रख दिया। अब दोस्तों क्या होगा कि इस आर की पक्षांतर करेंगे तो आर साइन डी अल्फा बराबर एसी, इसको दे दें समीकरण तीन, इसको दे दें समीकरण तीन। तो समीकरण तीन समझ में आ गया होगा दोस्तों। अब मैं आपसे कह दूं कि यदि, आगे समझना, यदि यदि डी अल्फा का मान अत्यंत कम हो, यदि डी अल्फा का मान अत्यंत कम हो तो sine D alpha equal D alpha, तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ए सी बराबर आर डी अल्फा हो जाएगा। आर डी अल्फा हो जाएगा कि नहीं होगा? बिल्कुल हो जाएगा आर डी अल्फा। इसको समीकरण क्या दे सकते हैं, चार। किसी को दिक्कत? यदि डी अल्फा का मान अत्यंत कम हो दोस्तों तो साइन डी अल्फा और डी अल्फा, तो आर डी अल्फा बराबर ए सी। अब दोस्तों मैं कह दूं समीकरण दो और चार में ए सी दोनों में बराबर है, तो दोनों में दोस्तों यदि मैं कह दूं ए सी बराबर ए सी तो इनकी तुलना कर सकते हैं, तो कितना आ जाएगा समीकरण दो और चार से, समीकरण दो और चार से मैं कह सकता हूं यहां पर दोस्तों आपके पास कितना यहाँ पे आर डी अल्फा है ना, और इसके ए सी बराबर डी एल साइन थीटा इतना है। तो यहां से मैं यदि कह दूं आपसे कि आर डी अल्फा का मान डी एल साइन थीटा है, कितना है डी एल साइन थीटा, और इस डी एल साइन थीटा को यहां पे दिखाई दे रहा है ना डी एल साइन थीटा, तो मान रखने पर, तो यहां पर डी एल साइन थीटा का मान समीकरण एक में मान रखने पर, तो आगे क्या लिखना है दोस्तों आपको कि डी एल साइन थीटा का मान समीकरण एक में रखने पर कितना आया था आपका डी बी बराबर mu zero upon four pi, इतना किसी को दिक्कत आई है डी एल साइन थीटा बराबर आर डी अल्फा आया बटे आर स्क्वायर, एक आर से आर कैंसिल हो जाएगा, कितना बचेगा mu zero upon four pi, ठीक है, बचेगा I D alpha बटे आर, एक बटे आर यहाँ पे है, एक बटे आर यहाँ पे है, ठीक है, इतना चीजें क्लियर हुआ दोस्तों। अब दोस्तों क्या करना है आपको, एक त्रिभुज लेना है ए ओ पी। ए ओ पी कहाँ पे है, तो चलिए डायग्राम में पहले आपको मैं बता देता हूं। तो यहां पर देखिए दोस्तों ए ओ पी दिख रहा है ना ये त्रिभुज, तो यहां पर मैं कास अल्फा लगाऊंगा। कास अल्फा का क्या होता है सूत्र दोस्तों, कास थीटा बराबर होता है आधार बटे आधार बटे कर्ण, तो आधार डी है, कर्ण कितना है आर है, डायरेक्ट लगाऊंगा, ठीक है ना। कर्ण यहां पर यदि मैं कह दूं कास थीटा बराबर कितना होगा, आप ही बताइए ना, आधार कितना ओपी है और कर्ण कितना है एपी है, तो मैं यहां पर लगा देता हूं, चलिए समझिएगा। कॉस अल्फा बराबर आधार कितना मैंने बताया आपको ओपी, और कर्ण कितना बताया एपी, किसी को दिक्कत? तो दोस्तों कॉस अल्फा बराबर कितना हो जाएगा, कॉस अल्फा बराबर कितना हो जाएगा, ओपी की वैल्यू कितनी थी डी थी, तो डी, और दोस्तों एपी की वैल्यू कितनी थी आर, तो आर हो गया, कोई दिक्कत? अब मैं इससे कह दूं एक बट्टे आर बराबर, तो चलिए बताइए डी इधर गुणा में ना इधर जाएगा भाग, तो कॉस अल्फा बटे डी, मतलब एक बटे आर का मान आ गया कॉस अल्फा बटे डी, और एक बटे आर यहाँ पे आपको दिख रहा है समीकरण पांच दे देते हैं, ठीक है ना, समीकरण पांच दे देते हैं। तो समीकरण पांच में मान रख दो, समीकरण पांच से, समीकरण पांच से कितना आ जाएगा दोस्तों डीबी बराबर, चलिए बताइए कितना आ जाएगा mu zero upon four pi, किसी को दिक्कत? I D alpha रहने दे, I D alpha रहने दे, I D alpha रहने दें और एक बटे एक बटे आर का दोस्तों रखना है cos alpha upon D, cos alpha upon D. अब यदि दोस्तों इसको सिस्टम से लिख दूं तो कितना आएगा, डीबी बराबर आपके पास आ गया mu zero upon four pi I cos alpha D alpha बटी डी। इसको देते हैं समीकरण छः। किसी को दिक्कत यहां तक समझ में आ गया होगा दोस्तों, अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, ठीक है ना। अभी आपके पास आया क्या दोस्तों, अल्पांश के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। अब हमको संपूर्ण लगाना है, क्या लगाना है, संपूर्ण। तो संपूर्ण के लिए क्या करेंगे दोस्तों, डायग्राम के माध्यम से समझते हैं। तो दोस्तों ये आपके पास डायग्राम था, तो संपूर्ण के लिए क्या करेंगे, मान लेते हैं अनंत लंबाई यहां तक, इसको अपन मिला दें, इसको यहां से मिला दें, ठीक है, और दोस्तों इसको यहां से मिला दें। किसी को दिक्कत, किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और दोस्तों इसको पूरे को मान लो अल्फा वन और नीचे को पूरे को मान लो अल्फा टू, ठीक है ना। तो अल्फा वन से अल्फा टू तक समाकलन कर दें तो आपका पूरा आ जाएगा क्या दोस्तों, पूरा आ जाएगा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। दोस्तों यदि आपके पास थोड़ा सा किसी क्षेत्र का चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता या क्षेत्रफल दिया है, संपूर्ण का निकालने के लिए अपन क्या करते हैं, समाकलन करते हैं, तो वही चीजें अपन को करना है। तो दोस्तों संपूर्ण चालक तार के लिए क्या करेंगे, समाकलन, तो समाकलन लगा देते हैं और इसमें समाकलन लगाएंगे mu zero upon four pi, ठीक है, I cos alpha D alpha बटे डी। मैंने दोस्तों ये ऐसे चालक तार में आपको बताया, ऊपर को अल्फा वन मान लें और नीचे अल्फा टू कोण, तो अल्फा वन से अल, मतलब ऊपर दोस्तों मैंने अल्फा वन माना है तो अपर लिमिट अल्फा वन ले लेता हूँ और नीचे अल्फा टू माना है तो अल्फा टू। लेकिन दोस्तों नीचे जो अपोजिट है इस कारण से मैंने माइनस, क्योंकि धारा ऊपर की ओर बहाया था मैंने, तो नीचे की ओर दोस्तों अपन माइनस कर दिए। किसी को दिक्कत? अब दोस्तों डीबी का समाकलन होगा बी, क्योंकि यहाँ पर एक होता है और जिसके रिस्पेक्ट से समाकलन होता है वही हो जाएगा। अब यहाँ पर जो भी कांस्टेंट है उसको बाहर ले लेते हैं, mu zero upon four pi constant है, आई कांस्टेंट है और बटे डी कांस्टेंट है, तो अल्फा टू से अल्फा वन और कॉस अल्फा का समाकलन डी अल्फा। किसी को दिक्कत? किसी को दिक्कत यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। अब दोस्तों mu zero upon four pi I D हो जाएगा, कॉस अल्फा का समाकलन होगा दोस्तों तो माइनस, सॉरी कॉस अल्फा का समाकलन साइन अल्फा होता है, क्या होता है, साइन अल्फा, और कहाँ से कहाँ तक, माइनस अल्फा टू से अल्फा वन तक। यहाँ तक तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब क्या करते हैं दोस्तों, लिमिट को रखते हैं, तो पहले अपर लिमिट रखते हैं। क्या करते हैं, अपर लिमिट, अपर लिमिट मतलब ऊपर वाला, तो साइन अल्फा वन, फिर माइनस करते हैं, फिर साइन अल्फा टू, तो अल्फा टू माइनस में है, ठीक है, ये चीजें हो गया। अब दोस्तों आपको एक चीज मैं बता दूंगा आपको, कि यदि आपसे चतुर्थांश न आ रहा हो तो ऋण ऋण धन कर लें, लेकिन दोस्तों चतुर्थांश क्या होता है, ये चौथे चतुर्थांश में साइन ऋण देता है, इसलिए ऋण ऋण धन होता है। ठीक है, ये आ गया आपके पास चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता आ गई। लेकिन दोस्तों अपन को क्या लगाना है कि यदि आपके पास कोण कितना हो, 90 डिग्री हो, कितना हो दोस्तों कोण 90 डिग्री। चलिए देखते हैं, यदि अल्फा वन भी 90 डिग्री पाई बाई टू व अल्फा टू भी 90 डिग्री मतलब पाई बाई टू, तो बी बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, mu zero upon four pi I upon D sine pi by two plus sine pi by two. ठीक है ना, कोई दिक्कत, mu zero upon four pi I upon D और साइन पाई का पाई बाई टू का मान एक धन एक कितना हो गया दोस्तों, एक धन एक दो हो गया। तो आगे इसको इस प्रकार लिख सकते हैं, mu zero upon four pi I upon D और टू, तो टू से टू कटेगा, टू टू जा फोर, तो एक्चुअल में आपकी वैल्यू आ गई आई अपान डी, और यही दोस्तों चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है। ठीक है ना, कितना इजी है दोस्तों, कितना इजी है। ठीक है ना, ठीक है ना, चाहे तो आप इसको काट सकते हैं और नहीं काटेंगे तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं mu zero upon four pi two I upon D, ऐसा भी आपके बुक्स में मिल जाएगा। तो दोनों क्या है दोस्तों, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है। और दोस्तों इसे यदि मात्रक की बात करें तो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर आप लिख लें, ठीक है, मात्रक लिख दें लास्ट में। तो ये पूरा व्यंजक आ गया दोस्तों, काफी लंबा वीडियो था लेकिन आशा करता हूँ कि अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो प्लीज दोस्तों मुस्कुराइए और दोस्तों मुस्कुराने के साथ लाइक करिए और दोस्तों के साथ शेयर करिए। चलिए चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।